हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. मैं रूपम। तो चलिए आज का टॉपिक बहुत ही ख़ास है, बहुत सुंदर सा प्लांट है, तो चलिए उसी के बारे में मैं आप लोगों से शेयर करूंगी और अब दिखाऊंगी कि क्या मैं करने वाली हूं। सबसे पहले मैं बता रही हूँ, ये है गंधराज का प्लांट जो कि पिछले मानसून में मैंने ख़रीदा था और ये मुझे पचास रुपये का मिला था। लेकिन फ्रेंड देखिए, प्लांट की स्थिति क्या है आपको दिख रही है। देखिए कुछ दिन पहले इसकी ग्रोथ बहुत ही अच्छी थी, बहुत ही अच्छी थी और अभी ये प्लांट इसकी सारी ग्रोथ रुक सी गई है। और देखिए हर एक टिप पर आपको दिख रहा होगा, बस एक दो पत्तियां बची हुई है, वो भी कुछ हेल्दी पत्ते नहीं हैं। तो चलिए अगर इस तरीके के प्लांट आपको अगर हो जाए तो क्या करना चाहिए, तो वही मैं आप लोगों से शेयर करूंगी। तो सबसे पहले देखिए मिट्टी तो मेरी वेल्डन ही मैंने तैयार करी थी, लेकिन अभी मैंने इसमें पानी नहीं डाला है। और सबसे पहले इस पॉट से इसको निकालना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि इसकी क्या अंदर कंडीशन है और क्या प्रॉब्लम है जो उसके वजह से ये ग्रोथ इसकी रुक सी गई है। उसके बाद देखिए मैं कोशिश करूँगी इसके जो ट्रीटमेंट करने वाली हूँ जो कि प्लांट हेल्दी हो जाए और फिर से ये फ्लावरिंग स्टेज पे आ जाए और हरी हरी पत्तियों के साथ। तो चलिए दिखाते हैं क्या करने वाले हैं। सबसे पहले मैं इस पॉट से निकालने वाली हूँ, तो थोड़ी सी मिट्टियाँ पहले मैं हल्की ढीली कर लेती हूँ। इसकी मिट्टियाँ ढीली कर ले करने से देखिए आपको मिट्टियाँ अंदर की मॉइस्चर दिख रही है ना, बस ऊपर की लेयर थोड़ी आपको सूखी दिख रही थी। तो देखिए अंदर की मिट्टियाँ हमेशा मॉइस्चर बना, क्योंकि पानी मैं हमेशा चेक करके ही देती हूँ। और क्या हो रहा था ना कि ग्रोथ इसकी रुक सी गई थी अचानक से, तो अंदर में क्या प्रॉब्लम है वो देखना पड़ेगा। सबसे पहले देखिए इसमें एक गेंदा का प्लांट छोटा सा बीज गिर गए होंगे हवा हवा की वजह से, तो वो निकल पड़ा है। तो इसको पहले निकाल लेते हैं ताकि ये प्लांट मैं सेव कर सकूं। तो फ्रेंड देखिए, और चलिए अब इधर दिखाती हूँ आपको निकाल करके मिट्टियों को। और उसके बाद मिट्टियाँ अंदर देखिए फिर पॉट से निकाल करके और फिर देखते हैं इसकी रूट्स रूट बाउंड तो नहीं हो गए हैं ये। अगर रूट बाउंड होंगे या फिर रूट में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, उनके वजह से भी ग्रोथ रुक सकता है प्लांट का, या फिर ठंडियों की वजह से ये पूरे मेरे मेरे खुले में रह गए थे। आ, उतनी मेरे पास जगह नहीं है मतलब इसको ठंडियों से बचाने के लिए, तो हो सकता है उसके वजह से ये शौक में चले गए हों और इसकी ग्रोथ रुक सी गई होगी। छोटी छोटी ग्रोथ आपको दिख रही है यहाँ पर, लेकिन कुछ खास इसकी ग्रोथ नहीं हो रही है फ्रेंड। तो देखिए यहाँ छोटा छोटा सा स्प्राउटिंग हो रहा है, आपको दिख रहा है, देखिए दिखाती हूँ आपको क्लियर करके। तो देखिए फ्रेंड यहाँ भी आपको छोटी छोटी ग्रोथ दिख रही है ना, लेकिन पत्तियां देखिए ग्रोथ बड़ी होने पर देखिए इस तरीके से ग्रीन हो जा रही थी। ये हेल्दी प्लांट नहीं है। और इस तरीके से देखिए कलियां भी बनी हुई, ये खुद ब खुद बड़े होते हैं और गिर जाते हैं। देखिए पत्तियां इस तरीके से है। तो चलिए निकालते हैं और देखते हैं कि क्या इसका कंडीशन है इसके रूट्स में। तो मैं इसको निकाल लेती हूँ फ्रेंड, फिर आपको दिखाती हूँ। क्योंकि देखिए इस तरीके से पॉट में पहले नीचे गिरा के देखती हूँ, अगर निकल गया तो फिर सही है। देखिए फ्रेंड कोशिश करती हूँ अगर निकल जाए प्लांट तो, क्योंकि देखिए मैं आपको निकाल के ही दिखाती हूँ फ्रेंड, या फिर अगर जैसे कि नहीं बन सके तो मैं एक ट्रिक और दिखाती हूँ। अभी मुझे आया समझ में कि इस तरीके से ये ट्रिक भी सही है। तो अगर मिट्टियाँ देखिए मैं ढीली कर ली हूँ थोड़े से अंदर करके, और ये मेरा दस इंची का पॉट में लगा हुआ था और पिछले बार जब ये इसका समय ख़त्म हो गया था तब ये मुझे मिला था और फ्लावरिंग एक बार भी इसमें नहीं हुआ, एक दो बार कलियाँ आई थी, पूरे तरीके से फ्लावरिंग हो नहीं पाए, फिर ये कलियाँ अपने आप गिर जा रही थी, पता नहीं किसी कारणवश फ्रेंड। देखिए तो अब इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं ना, प्लांट को बीचों बीच रख करके ऐसे ही हेल्प से, थोड़े कपड़े में फंस जा रहे हैं, ऐसे हेल्प ले करके और दोनों पैर की मदद से आप इस तरीके से देखिए फ्रेंड धीरे धीरे आप इसको निकाल सकते हैं। तो देखिए ये मैंने इस तरीके से ट्रिक आपको दिखाया और प्लांट की स्थिति देखिए, अंदर मिट्टियाँ भी देखिए पूरी गिली पॉट की मिट्टियाँ पहले मैं देखिए अच्छे से उल्टा लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड थोड़े से होल भी इसके छोटे छोटे हैं, तो मैं होल को भी क्या करूँगी ना थोड़ा बड़ा करूँगी। और उसके बाद देखिए अभी कंडीशन दिखा रही हूँ, देखिए प्लांट के अंदर इस तरीके से देखिए रूट्स पूरे भर गए हैं, लेकिन कुछ खास रूट्स भी नहीं भरे हैं। तो थोड़ी सी मैं मिट्टियाँ हटा करके इसके ऊपर फंगीसाइड का पाउडर छिड़कूंगी फ्रेंड। और अगर मैं पूरा रूट्स को मिट्टी हटा करके करती हूँ तो प्लांट कहीं और शौक में ना चला जाए, तो क्योंकि गर्मियाँ भी है, तो पूरे प्लांट को मैं नहीं, मिट्टियाँ नहीं हटाऊंगी, हल्की हल्की मिट्टियों को मैं देखिए इसके रूट्स में हटाती हूँ। उसके बाद मैं इसके ऊपर फंगीसाइड पाउडर का छिड़काव करके थोड़ा सा इसको ऐसे ही देखिए, यहाँ तो कुछ रूट्स टूट चुके हैं इस तरीके से। और देखिए ये काली मिट्टी में लगने की वजह से, देखिए काली मिट्टी में लगने की वजह से इस तरीके से प्लांट की ग्रोथ मुझे लग रही है अच्छी नहीं है इसकी। देखिए फ्रेंड तो मिट्टी हटाना ही पड़ेगा। देखिए अंदर मिट्टी कैसे सड़ गई है, आपको दिख रही है। तो देखिए इस तरीके से। तो देखिए फ्रेंड मैं पानी लेके आ गई हूँ एक पतीले में और ये है मेरा साफ फंजीसाइड पाउडर। देखिए इसमें मैं थोड़ा सा पाउडर को ऐसे डालती हूँ और प्लांट के रूट्स को मैं इसी पानी में थोड़ी देर के लिए छोड़ूंगी, 10 से 15 मिनट तक मैं इसी पानी में छोड़ूंगी, ताकि काली मिट्टी भी उसकी चिकनी मिट्टी जो पूरी चिप चिपचिपी है वो हट जाए। और उसके बाद तब फिर इसके बाद प्लांट के देखिए इस तरीके से मैंने थोड़े से मुझे करना पड़ा, मैं सोच रही थी कि नहीं करूँगी, लेकिन देखती हूँ फ्रेंड इस तरीके से आप इस पानी में मैं इसको डालने वाली हूँ। देखिए मैंने डाला और जो भी मिट्टियाँ हटेगी मैं हटा करके फिर इसकी मिट्टी तैयार करके फिर आपको दिखाती हूँ। तब तक ये इसमें रहेंगे। और हल्की सी फंगिसाइड पाउडर और डाल देती हूँ ताकि देखिए इस तरीके से। तो इससे क्या होगा ना, हमारे प्लांट शौक में नहीं जाएंगे। तो चलिए मैं मिट्टी दिखाती हूँ आपको। तो दोस्तों देखिए मैं 20 मिनट, 15 से 20 मिनट इसको छोड़ दी और सारी मिट्टियाँ निकल करके इसकी बाहर हो गई, पानी में चले गए, चला गया ही। और अब मैं इसके लिए मिट्टी तैयार करूँगी। और ये फंगिसाइड पानी वाला जो है, मिट्टी तैयार करने के बाद मैं फिर उसी में डाल दूँगी। फ्रेंड देखिए मिट्टी मैं वही गमला का ले रही हूँ जो कि अभी मैं इसको निकाली थी, क्योंकि मिट्टी इसकी ख़राब नहीं थी। काली मिट्टी की वजह से इसकी ग्रोथ थोड़ी सी रुक गई थी, वो चिपचिपी मिट्टी इसे फैलने नहीं दे रहा था अच्छे से, तो उसके वजह से मिट्टियाँ सड़ भी गई थी अंदर में, जो कि मैंने उसको अच्छे से धो करके निकाल दिया। और यही मिट्टी है मेरी जो गमले में था, उसमें मैं थोड़ा सा लूँगी राइस हस्क। देखिए देखिए फ्रेंड, इतना सा मैंने राइस हस्क लिया है। और उसके बाद फिर मैं लूँगी इसमें वर्मी कंपोस्ट। देखिए फ्रेंड, तो देखिए फ्रेंड मैंने ढाई सौ ग्राम के करीब वर्मी कंपोस्ट डाला है, ज़्यादा नहीं डाली हूँ। और उसके बाद अब डालूँगी, देखिए ये है नीम की खल्ली दो मुट्ठी के करीब। नीम की खल्ली एक फर्टिलाइज़र भी है और ये ना फंगस नहीं लगने देता है मिट्टियों में, और जो भी फंगस लगे रहते हैं उसको दूर कर देता है। बस थोड़ा सा देखिए मैंने इसमें इतना सा डाला। और अब मैं डालूँगी जो कि हमारे प्लांट सोख में नहीं जाए, उसके वजह से ये है एप्सम सॉल्ट। देखिए इससे क्या होता है ना, ये जल्दी रूट को डेवलप करता है, अच्छी ग्रोथ और प्लांट को हरियाली ग्रोथ करता है। और जितने भी प्लांट अगर सौक में चले जाते हैं तो सौक को ये ठीक करने में उसकी हेल्प करता है। तो एप्सम सॉल्ट का ज़रूर इस्तेमाल करें इस तरीके से। और अब इसमें स्लो रिलीज फर्टिलाइज़र डालूंगी, बोन मिल। देखिए ढक्कन की हेल्प से मैं लेती हूँ। ये स्लो रिलीज फर्टिलाइज़र है और बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है ये हमारे प्लांट को। धीरे धीरे ये वर्क करता है हमारे प्लांट पर, कोई भी मतलब कि जल्दबाजी नहीं रहती है इसको। और उसके बाद लास्ट में लूँगी मैं ये फंगिसाइड पाउडर। तो देखिए फ्रेंड, फंगिसाइड पाउडर बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप ये इनको नहीं लेते हैं ना तो ये कोई भी तरह का जैसे कि फंगस वगैरह जो भी अगर लगेगा तो वो ठीक करेगा। और नीम की खल्ली भी एक फंगस को ही दूर करता है और फंगिसाइड पाउडर कुछ जल्दी वर्क करता है बहुत ही अच्छे से, और कोई तरह का प्लांट को फंगस नहीं लगने देता है और कोई तरह के फंगस से, सभी तरह के फंगस से इसको बचाता भी है। तो अब मैं सबको मिला लेती हूँ मिट्टी में। देखिए अच्छे से राइस हस्क मिट्टी को वेल्डन बनाती है, पोरस बनाती है और बहुत ही अच्छा इसका ग्रोथ रहता है। राइस हस्क डिकम्पोस्ट होकर के ये इसमें जो अगर कोई भी न्यूट्रिशन आप डालेंगे ना, ये जल्दी एब्जॉर्ब करके हमारे प्लांट तक पहुंचाता है और बहुत ही अच्छा इसका वर्क रहता है हमारी मिट्टियों में। तो देखिए बहुत ही अच्छे से मैं इस तरीके से इसको मिला लूँगी और मिलाने के बाद फिर मिट्टी में अच्छे से तैयार कर लूँगी। फ्रेंड देखिए अच्छी तरीके से सारी मिट्टियों में देखिए मैं इसको मिला लेती हूँ।
तो देखिए फ्रेंड, मिट्टी मिल चुकी है और इस तरीके से मैंने गमले के टुकड़े लिए हैं। होल को कवर करने के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर होल को आप कवर कर लेते हैं तो उससे क्या होता है ना कि हमारे ड्रेनेज होल बंद नहीं होते मिट्टियों की वजह से और बहुत ही अच्छा रहता है। तो चलिए अब इसमें मिट्टी भरना शुरू करती हूँ। तो मिट्टी भरने के बाद फिर प्लांट को लगाया जाएगा इसमें। देखिए इसकी हेल्प से मैं जल्दी जल्दी भर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड, और प्लांट की मिट्टी मैंने इसीलिए चेंज नहीं करी क्योंकि देखिए अक्सर हमेशा होता है ना प्लांट मिट्टियाँ चेंज हो जाने पर अचानक से तो वो शौक में चले जाते हैं। तो इसकी वजह से मैंने इसकी मिट्टी चेंज नहीं करी क्योंकि मिट्टी में ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं था। कुछ महीने पहले ही मैंने इसको रिपोर्टिंग करी थी, न्यू प्लांट जब लेके आई थी, लेकिन अच्छी ग्रोथ ना होने की वजह से देखिए मैं फिर प्लांट को ले आती हूँ फ्रेंड। अब प्लांट को लाने पर इस तरीके से रूट को ऐसे बैठाऊँगी और उसके बाद मैं देखिए इस तरीके से पहले बैठा लेती हूँ थोड़ा सा। हाँ, पहले मिट्टी डालती हूँ फ्रेंड, फिर ये ना फिर मैं इसको सीधी कर दूँगी और इस तरीके से मिट्टियाँ डाल दूँगी प्लांट पर। देखिए इस तरीके से मिट्टियों को, रूट्स को सारे को मैं अंदर कर दूँगी और जो रूट्स टूटना था वो टूट गए, कोई दिक्कत नहीं। देखती हूँ मैं ऐसे ही हिबिस्कस के प्लांट के साथ भी मैंने ऐसे ही किया था, फिर से रूट को मैंने फिर से इसको अच्छे से इसकी साफ़ सफाई करके और फंगिसाइड के पानी में डाल करके ऐसे किया था। तो अभी मेरे प्लांट की ग्रोथ बहुत ही अच्छी हो गई है, फ्लावरिंग भर भर के आ रही है उसमें। तो अक्सर ऐसा ही करना चाहिए, थोड़ा सा प्लांट वगैरह अगर आपके इस तरह तरीके से ग्रोथ रुक जाती है तो उसके रूट्स में कोई प्रॉब्लम होगा तो आपको जैसे दिखा ना काली मिट्टी कैसे सड़ गई थी, उसके वजह से ये ग्रोथ अच्छे से नहीं, रूट जो भी इसमें इसकी जड़ें जो भी फैली हुई थी थोड़ी बहुत फैली हुई थी प्लांट के मुताबिक, लेकिन फ्रेंड देखिए प्लांट जिस तरह का मेरा देखिए इसे दूर से हेल्दी है तो उस तरीके से आप इसमें ग्रोथ अच्छी नहीं देख पा रहे हैं। देखिए ग्रोथ अच्छी नहीं देख पा रहे हैं। अब इनकी ग्रोथ बहुत ही अच्छी होनी चाहिए। मैं कोशिश करूँगी और अपडेट देते रहा करूँगी आप लोगों को कि देखिए कैसी ग्रोथ है। और देखिए इस तरीके से मैं कोशिश तो करूँगी कि प्लांट मेरे बच जाएं और जो भी इस तरीके से कलियाँ वगैरह देखिए ये भी जो भी है तो ये क्या हो रहा है ना कि अच्छे से, तो देखिए फ्रेंड इस तरीके से प्लांट आपको कुछ ग्रोथ अच्छी नहीं दिख रही है आपको। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी पानी। तो यही फंगिसाइड का पानी मैं डालूँगी जो कि मैं प्लांट में इसको जड़ें इसकी इसमें डाली थी, देखिए इस तरीके से। तो फ्रेंड देखिए मैंने आ, मैं तो इस तरीके से करी हूँ और अब मैं अपडेट आप लोगों को देते रहा करूँगी कि क्या इसका ग्रोथ है। और अभी मैं इसको शेडी एरिया में रखूँगी क्योंकि अभी इसको धूप नहीं दूँगी। और उसके बाद देखती हूँ ग्रोथ कुछ नए स्प्रॉटिंग इसमें स्टार्ट हो जाएंगे, तो तब जा कर के मैं इसको अच्छी जगह पे सेटअप करूँगी, क्योंकि इसको धूप भी बहुत पसंद है। तो ऐसा जगह पे इसको बार बार इसका दिशा भी नहीं चेंज करना चाहिए, मतलब कि कहीं तुरंत कहाँ रख दिया फिर दूसरी जगह रख दिया, इस तरीके से इस प्लांट को नहीं पसंद है। तो ज़रूरी है ये काम करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कैसा लगा मेरा वीडियो, अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल पे न्यू है सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस ज़रूर करिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। तो थैंक यू फ्रेंड।
हाँ।